अपने रोते बच्चे को चुप कराने के लिए अगर आप भी फोन दिखाते हैं या फोन पकड़ाकर अपने काम में बिजी हो जाते हैं तो आपके लिए बुरी खबर है। पाँच साल के कम उम्र के बच्चों में स्मार्टफोन या स्क्रीन देखने की वजह से आंखों की बीमारी तेजी से बढ़ रही है। चीन, जापान समेत कई ईस्ट एशियाई देश पहले से ही इस गंभीर समस्या से जूझ रहे हैं और वहीं अब भारत में भी हालात काफी ज्यादा खराब होते जा रहे हैं। एम्स स्थित डॉक्टर आरपी सेंटर के विशेषज्ञों के माने तो बच्चों की आंखों को खराब करने में पेरेंट्स की ये आदत सबसे अहम रोल अदा कर रही है। आरपी सेंटर के ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट रोहित सक्सेना ने बताया कि कई स्टडीज में सामने आया कि साल 2050 तक पूरी दुनिया में 50% लोग आंखों की बीमारी मायोपिया या दृष्टि दोष के पीड़ित होंगे और ये सभी लोग सिर्फ चश्मा लगाकर ही देख पाए, पाएंगे। और ऐसे में आज के तारीख में भी हालात अच्छे नहीं हैं। ईस्ट एशियाई देशों जैसे चीन, जापान आदि में 5 से 15 साल के 80 से 90 फीसदी बच्चों में मायोपिया की समस्या है। ऐसे में समझ सकते हैं कि 50 बच्चों की क्लास में करीब 45 बच्चे चश्मा लगाकर ही देख पा रहे होंगे और जबकि आज से करीब 30 से 40 साल पहले सिर्फ 5 बच्चे चश्मा पहनते थे और अब 45 नहीं पहनते। और ऐसे में अब हालातों को देखते हुए अनुमान लगाया जा रहा है कि यही स्थिति कुछ समय के बाद भारत में भी हो सकती है। बच्चे बहुत छोटी उम्र में टैबलेट और फोन चला रहे हैं। काफी गाइडलाइंस भी आई हैं और लगातार हम लोग भी पेरेंट्स को समझा रहे हैं और अब 2 साल से कम उम्र के बच्चों को स्मार्टफोन देना ही नहीं है। अगर 8 साल से कम उम्र का बच्चा है तो उसे स्मार्टफोन के बजाय सादा फोन बात करने के लिए दे सकते हैं। क्या हो मिनिमम स्क्रीन साइज? डॉक्टर कहते हैं कि बच्चे को अगर आप स्क्रीन दिखाते भी हैं तो मिनिमम स्क्रीन साइज आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप होना चाहिए और इससे छोटा स्क्रीन बहुत नुकसान देता है और जितनी देर और जितनी छोटी स्क्रीन बच्चे इस्तेमाल करते हैं वो बड़ा रिस्क फैक्टर है। सबसे छोटी उम्र में होने वाले लाइफस्टाइल डिसीज, बहुत सारे स्क्रीन गाइडलाइंस आई हैं जिनमें स्क्रीन टाइम को कम करने के सुझाव भी दिए गए हैं। आंखों से जुड़े विशेषज्ञों का मानना है कि मायोपिया एक लाइफस्टाइल डिसीज है और ये सबसे कम उम्र में होने वाली जीवन शैली से संबंधित बीमारी भी है। अगर लाइफस्टाइल में सुधार किया जाए तो आदतें बदली जाएं तो बहुत कुछ सुधारा जा सकता है। दिल्ली में हुई थी स्टडी और ऐसे में कुछ दिन पहले आरपी सेंटर ने दिल्ली में करीब 10,000 बच्चों पर स्टडी की थी और इसके लिए ऐसा एरिया चुना गया था जहां 2001 में भी ऐसी ही एक स्टडी हुई थी। उस समय 7% बच्चों में मायोपिया पाया गया था, जबकि 2013 से 16 के बीच हुई स्टडी के रिजल्ट्स में देखा गया कि ये बढ़कर करीब 21% हो गया है। और इतना ही नहीं, कई सर्वे और रिपोर्ट्स के एनालिसिस में ये भी देखा जा रहा है कि ग्रामीण इलाकों में भी मायोपिया तेजी से फैल रहा है। रोने पर ना पकड़ाएं मोबाइल। और वहीं प्रोफेसर राधिका टंडन ने कहा कि देखा जाता है कि बच्चा रोता है या परेशान करता है तो पेरेंट्स खुद ही बच्चों को मोबाइल फ़ोन दे देते हैं। पेरेंट्स को इस आदत में बदलाव करने की ज़रूरत है। अगर आपको ऐसा नहीं किया गया तो जल्द ही बच्चा मायोपिया का शिकार हो जाएगा। मोबाइल फोन्स में चलते फिरते चित्र और साउंड एक आकर्षण है और बच्चा उसमें लॉक हो जाता है, लेकिन ये उसकी आंखों के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक साबित होता है।